चलिए दोस्तों, हम जो है सी शार्प के अंतर्गत कोडिंग स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ चीज़ें और बता देता हूँ। तो जैसे कि आपको मैंने पहले बताया था IDE। IDE का मतलब क्या होता है? इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। ऐसा एनवायरनमेंट जहाँ पे यूज़र को सारे टूल्स उपलब्ध होते हैं। अब यूज़र मतलब हम डेवलपर सोच सकते हैं, ठीक है। तो डेवलपर को सारे टूल्स जहाँ पे अवेलेबल होते हैं उसको हम कंप्लीट रूप से क्या बोल रहे हैं? IDE। इससे रूबरू होना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इन्हीं सी इन्हीं की सहायता से जो है हम आगे विभिन्न प्रकार की कोडिंग करके और एक अच्छा सॉफ्टवेयर डेवलप करने वाले हैं, ठीक है। तो इनको जानना सबसे पहले ज़रूरी है, तो इनको जान लेते हैं, उसके बाद हम फटाफट जो है कोडिंग को स्टार्ट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इसको, IDE को। IDE मतलब मैंने बताया एक ऐसा एनवायरनमेंट जहाँ पे आपको सारे टूल्स उपलब्ध होते हैं जिससे कि आप एक अच्छा सॉफ्टवेयर को डेवलप कर पाए, यानी कि कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए विभिन्न प्रकार के टूल्स उपलब्ध होते हैं, उसी स्क्रीन को हम क्या बोलते हैं? IDE, या फिर उस एनवायरनमेंट को IDE बोलते हैं, इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। तो यहाँ पे हम देखें, देखिए IDE मतलब एक डेवलपमेंट एनवायरनमेंट होता है जो किसी लैंग्वेज में प्रोग्राम को डेवलप करने में सहायता करता है। यह प्रोग्राम को बनाने में, रन करने और उससे रिलेटेड सभी फीचर्स को प्रोवाइड करता है। जैसे सी है, सी प्लस प्लस है, ये विंडो उनके प्रोग्राम डेवलप करने या उन्हें रन करने की सहायता करती है। जैसे कि हमने सी सी लैंग्वेज की कोडिंग करे थे या फिर सी प्लस प्लस की कोडिंग करे थे, तो एक स्क्रीन आती थी जहाँ पे हम कोडिंग करते थे, ठीक है, उसको डीबग भी करते थे, कोई एरर आती थी, ठीक है, एरर विंडो, कोई मैसेज शो होता था, ठीक है। उसके अलावा आप जो है नीचे स्टेटस बार देख सकते हैं। तो सारी चीज़ें देखने को मिलती थी कहाँ पे हमको IDE के अंतर्गत। जिस तरह फोटोशॉप में हम जो है विभिन्न प्रकार के काम करते हैं, तो उस फोटोशॉप की जो एडिटिंग टूल से रिलेटेड या बहुत सारी स्क्रीन में हमको टूल्स दिखते हैं, पैलेट्स दिखती है, कलर दिखते हैं, इन सभी को हम क्या बोलेंगे? IDE बोलेंगे। एम एस वर्ड में हमको जो है डॉक्यूमेंट बनाने के लिए विभिन्न प्रकार के टूल दिखते हैं, तो उसको हम जो है उसकी IDE बोलेंगे। तो IDE मतलब जो होता है कोई भी चीज़, यानी कि कोई भी काम हम कर रहे हैं उसकी सहायता के लिए जो टूल्स होते हैं उन टूल्स की उन टूल्स को कंप्लीट रूप से हम क्या बोलेंगे? IDE। ऐसे ही विजुअल स्टूडियो में हम देखें तो जब हम डॉट नेट के अंतर्गत प्रोग्रामिंग करते हैं तो प्रोग्राम में हेल्प करने के लिए विभिन्न भाषाओं का प्रयोग करके हम जब हेल्प लेते हैं विभिन्न टूल्स की, तो उन टूल्स को हम क्या बोलते हैं? IDE बोलेंगे। तो चलिए हम आगे जो है IDE के अंतर्गत विभिन्न जो एलिमेंट है वो क्या-क्या हो सकते हैं। तो IDE के अंतर्गत कुछ एलिमेंट्स होते हैं, जैसे कि इंपॉर्टेंट रूप से सबसे पहले Menu Bar होता है, होता क्या है अभी हम देखेंगे। Tool Bar होता है, Toolbox होता है, Form Designer होता है, Properties होती है, Code window होती है। उसके अलावा आप देखिए Solution Explorer, Server Explorer, उसके बाद Object Browser, Error List, इसके साथ ही आप Form Layout देख सकते हैं और Output देख सकते हैं। चलिए इनको हम देख लेते हैं एक एक करके। सबसे पहले आपने देखा होगा जब भी आप Visual Studio ओपन करते हैं तो आपको सबसे पहले इस प्रकार से फाइल, एडिट, व्यू, प्रोजेक्ट, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है। इनको हम क्या बोलेंगे? इनको मीनू बोलते हैं। तो मीनू जहाँ एक पट्टी में उपलब्ध होते हैं इस बार को हम क्या बोलेंगे? Menu bar. अब ये बार आप वो वाली मत समझ लीजिए जो बार आप समझ रहे हो, ठीक है। बार मतलब होता है ये पट्टी, ठीक है। इसमें जो है विभिन्न प्रकार के ऑप्शन का कलेक्शन होता है, इन्हें हम क्या बोलेंगे, मीनू बोलेंगे। तो फाइल मेनू क्या करता है, फाइल मेनू आप सिंपल समझ सकते हैं, फाइल न्यू बनाने का काम करेगा, ओपन करने का, क्लोज करने का, सेव करने का, सेव ऑल करने का, प्रिंट करने और बहुत सारी चीज़ें इसमें कर जो है सुविधाएं रहती है। एडिट में एडिट से संबंधित रहता है, cut copy paste undo redo delete, इस प्रकार की चीज़ें देखने को मिलती है। व्यू में आप समझ सकते हैं, व्यू में देखने और छुपाने से संबंधित, जैसे कि अगर Toolbox गायब हो गया तो आप Toolbox को शो या Hide कर सकते हैं, ठीक है। Solution Explorer ला भी सकते हैं और हटा भी सकते हैं। Properties window, Server Explorer, ये सारी चीज़ें आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी, व्यू में। मतलब अगर कोई विंडो में कोई चीज़ें दिख नहीं रही है तो आप सीधे चले जाइए व्यू में बिना कुछ सोचे समझे। प्रोजेक्ट में प्रोजेक्ट से रिलेटेड चीज़ें मिलती है, यानी कि प्रोजेक्ट में कुछ आइटम ऐड करना है, ठीक है, उससे रिलेटेड चीज़ें देखने को मिलती है। बिल्ड में आपको प्रोजेक्ट को बिल्ड करना है, यानी कि यानी कि जो है आ, जब आप बना लेते हैं तो उसको बिल्ड करते हैं, ठीक है। उसका डीबग करने का मतलब है, डीबग में क्या होता है, डीबग में प्रोजेक्ट को डीबग कैसे करना है उसकी चीज़ें देखने को मिलती है। इसके अलावा डाटा में आपको यह जो है मीनू डाटाबेस से जुड़ी कमांड को कंटेन करता है। साथ ही टूल्स की अगर बात करें तो टूल्स में आपको कुछ अलग चीज़ें देखने को मिलती है, जैसे ऑप्शन है, कॉन्फ़िगरेशन करना है आपको विजुअल स्टूडियो को, उससे रिलेटेड चीज़ें देखने को मिलती है। विंडोज़ में आप देख सकते हैं, विंडो में आपको विंडो अरेंजमेंट से रिलेटेड कमांड देखने को मिलती है। और हेल्प में कोई भी चीज़ की आप हेल्प चाहिए Visual Studio के अंतर्गत तो उससे रिलेटेड चीज़ें देखने को मिलती है। चलिए Tool Bar की बात करते हैं। तो Menu Bar आपने समझ गए, Menu Bar है, देखिए Menu Bar ये दिख रहा है, Menu Bar के जस्ट नीचे जो आइकॉन्स दिखते हैं, इन आइकॉन्स के कलेक्शन को हम क्या बोलेंगे, Tool Bar. और ये है हमारा standard tool bar. Standard tool bar से मतलब जो हमेशा काम आता है, जैसे कि आप देखिए फाइल न्यू बना सकते हैं, यहाँ से ओपन कर सकते हैं, कोई प्रोजेक्ट में आइटम ऐड कर सकते हैं, सेव, सेव ऑल, यहाँ से रन कर सकते हैं, डीबग, बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है। तो Tool Bar जो होते हैं मीनू में प्रोवाइड की गई जो कमांड होती है उनका शॉर्टकट होते हैं। अब Tool Bar की ज़रूरत क्यों पड़ी आपको पता होना चाहिए। हम जो है जैसे कोई चीज़ें जैसे बार बार उपयोग करते हैं तो हम मीनू में बार बार नहीं जाएंगे, उन्हीं का हम आइकॉन बनाकर एक पट्टी में रख लेते हैं, उसी को हम क्या बोलेंगे, Tool Bar. जैसे कि होटल में हम गए, ठीक है, तो होटल में क्या होता है, कुछ कॉमन चीज़ें होती है जो यूज़र जो होता है, मतलब जो मतलब जो ग्राहक आते हैं वो ऑर्डर करते हैं, तो उन चीज़ों को अलग रख दिया जाता है, ठीक है। जैसे मीनू होता है कि नहीं, वहाँ पर मीनू में से कुछ चीज़ों को अलग रख दिया जाता है, उसी को हम क्या बोलेंगे यहाँ पे, Tool Bar बोल सकते हैं एक तरीके से, ठीक है। तो Tool Bar क्या हो गया, कुछ आइकॉन जो बार मतलब कुछ ऑप्शन जो हर एक मीनू में से कुछ ऑप्शन बार बार उपयोग किए जाते हैं, उन्हें उठाकर कहाँ रख लेते हैं, एक पट्टी में, उसी पट्टी को हम Tool Bar बोलेंगे, ठीक है। जैसे कि हमने बहुत सारे ऑप्शन देखे हैं कट कॉपी पेस्ट से रिलेटेड। अब आगे देखिए Toolbox आपको देखने को मिल रहा है, इन सभी को मैं दिखाऊंगा आपको। Toolbox मतलब आप समझ सकते हैं फॉर्म में अगर आपको फॉर्म को डिज़ाइन करना है तो फॉर्म को डिज़ाइन वैसे ही नहीं कर सकते, फॉर्म को डिज़ाइन करने के लिए आपको कंट्रोल्स की ज़रूरत होती है और उन कंट्रोल्स के कलेक्शन को हम क्या बोलेंगे, Toolbox. जैसे कि बटन कंट्रोल है, ठीक है, कॉमन कंट्रोल है, ये कॉमन कंट्रोल के अंतर्गत बटन कंट्रोल है, चेक बॉक्स है, चेक बॉक्स लिस्ट है, बहुत सारे बेसिक कंट्रोल आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। उसके अलावा आप ऑल में करोगे तो सभी दिख जाएंगे। कंटेनर में आपको देखिए ग्रुप बॉक्स है, पैनल्स है, मीनू में Menu Bar से रिलेटेड चीज़ें देखने को मिलती है, डेटा में ग्रिड व्यू है और अलग जो डेटा से संबंधित है, कंपोनेंट में टाइमर वगैरह अन्य चीज़ें, प्रिंटिंग में डायलॉग बॉक्स आता है, डायलॉग्स में और अन्य डायलॉग बॉक्स देखने को मिलते हैं, रिपोर्टिंग में जब आप रिपोर्ट जनरेट करते हैं उससे रिलेटेड एलिमेंट देखने को मिलते हैं। तो सारे आपको जो है कंप्लीट कहाँ देखने को मिलती है, Toolbox में। अब Toolbox को जो है देखिए ये तो बाय डिफ़ॉल्ट होते हैं, Menu Bar भी बाय डिफ़ॉल्ट होता है और Tool Bar भी। Tool Bar को भी हम शो या Hide कर सकते हैं, परंतु Toolbox जब गायब हो जाता है उसको लाते कहाँ से, तो इसको लाएंगे हम देखिए व्यू में जाएंगे और व्यू में जाने के बाद देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा है Toolbox, और Toolbox देखिए control plus alt plus X यहाँ पे देखने को मिलेगा। ठीक है, इसको प्रेस करिए या फिर इसको क्लिक कर दीजिए तो आपका Toolbox शो हो जाएगा, और नहीं तो शो है तो Hide हो जाएगा। ठीक, अब यहाँ देखिए Toolbox के बारे में बेसिक चीज़ें, तो Toolbox के बारे में बेसिक चीज़ें आप पढ़ सकते हैं, इसकी पीडीएफ आपको जब मिलेगी तो आप जो है इसको पढ़ लेना। ठीक है, आगे देखिए कॉमन विंडो कंट्रोल भी इसमें देखने, data, container, menu bar, menu tool bar, ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है। अब बात करते हैं Form Designer की। तो Form Designer मेन एलिमेंट है, मतलब यहाँ पे अगर ये नहीं रहेगा तो किसी भी टूल जो भी एलिमेंट है IDE के वो व्यर्थ रहेंगे। तो सभी टूल यानी कि सभी जो एलिमेंट है वो आकर कहाँ काम करते हैं, Form Designer में। जैसे कि हम देखिए यहाँ पे अगर कोई कंट्रोल लाना चाहे तो कंट्रोल ले आए, देखिए यहाँ लेबल ले आए, यहाँ पे हमने टेक्स्ट बॉक्स ले आए, यहाँ पे बटन ले आए। अगर पिक्चर लाना तो पिक्चर भी यहाँ ला सकते हैं, कंटेनर लाना तो यहाँ पे कंटेनर ला सकते हैं। ठीक है, डेटा ग्रिड व्यू से संबंधित चीज़ है, डेटा से संबंधित सारी चीज़ें हम यहाँ ला सकते हैं। यानी कि कोई भी कंट्रोल को अगर लाकर डिज़ाइन करना तो उसको Form Designer में ही लाना पड़ेगा। जब Form Designer में काम कंप्लीट हो जाता है तो Form Designer से संबंधित देखिए ड्रैग एंड ड्रॉप करके ला सकते हैं, Solution Explorer या फिर शिफ्ट प्लस एफ सेवन का प्रयोग करके इसमें देख सकते हैं हम Form Designer को। ठीक है, जब हम Code window में होते हैं तो राइट क्लिक करके हम Form Designer में पहुंच सकते हैं। मतलब जी यू आई जो है ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस का मुख्य एलिमेंट आप देख सकते हैं Form Designer ही होता है। अब Form Designer में लाए गए जो कंट्रोल्स होते हैं उनकी Properties को सेट करने का काम कौन करता है, उनकी Properties को सेट करने का काम करता है Properties विंडो। अब Properties विंडो आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे आपको कैटेगरी वाइज मिलती है अल्फ़ाबेट में, उसके बाद इवेंट्स आपको देखने को मिलते हैं। ठीक है, कुछ सेटिंग्स देखने को मिलती है। जैसे मान लीजिए आपने टेक्स्ट बॉक्स लाया तो टेक्स्ट बॉक्स से रिलेटेड चीज़ें देखने को मिलती है, जैसे टेक्स्ट बॉक्स ये फॉर्म है, फॉर्म का टेक्स्ट आप चेंज कर सकते हैं, उसकी बहुत सारी चीज़ें। अब Properties विंडो शो नहीं हो रही है, इसका मतलब है कि आप जाएंगे व्यू में और व्यू में जाकर आप देखिए यहाँ Properties विंडो पर क्लिक करेंगे तो आपकी शो हो जाएगी Properties. Properties विंडो शो करने के लिए शॉर्टकट भी है एफ फोर, तो आप इसका प्रयोग भी कर सकते हैं। ठीक है, इसका आप जो है यहाँ पे पढ़ लीजिए इसके बारे में।
इसके संबंध में देखिए कैटेगराइज होता है alphabetical, properties, event, property page, ये बहुत सारी चीज़ें। अब Code window, तो Code window का मतलब क्या होता है? Code window का मतलब होता है जब आप जो है कोई फॉर्म को डिज़ाइन करते हैं तो उससे रिलेटेड कुछ कोडिंग करते हैं, तो जब डबल क्लिक करेंगे तो उसकी जो विंडो खुलेगी उसके बोलेंगे हम Code window. तो Code window इस प्रकार से आप देख सकते हैं। इसके बगैर जो फॉर्म है वो कोई का, कोई काम का नहीं होता, क्योंकि मान लीजिए कोई व्यक्ति अच्छा सुंदर है, ठीक है, और उसके पास दिमाग नहीं है, मतलब कॉमन सेंस नहीं है, दिमाग मतलब जो है सोचने समझने की शक्ति नहीं है, तो उसकी सुंदरता क्या काम की, व्यर्थ है। पर यदि कोई व्यक्ति सुंदर नहीं है, ठीक है, और उसके पास दिमाग बहुत अच्छा है तो वो बहुत काम का है, परंतु जो दिखावे में भी थोड़ी चीज़ें रहती है। मान लो यदि कोई व्यक्ति सुंदर है और उसके पास दिमाग भी है तो फिर तो क्या कहना, सोने पर सुहागा, ठीक है। तो ये ऐसी चीज़ें हो जाती है। तो यहाँ अगर हमको फॉर्म को अच्छा डिज़ाइन करना है और उसके बाद डिज़ाइन करने के साथ साथ उसकी कोडिंग भी कर दें तो क्या होगा, वो सॉफ्टवेयर बहुत अच्छा कहलाएगा। तो यहाँ Code window उसी की सहायता करती है। तो Code window कैसे खोलेंगे, डबल क्लिक करके खोल लीजिए, या फिर आप देखिए कोड, देखिए यहाँ पे व्यू मेनू में जाएंगे, कोड पर क्लिक करेंगे या फिर एफ सेवन पर, तो इस प्रकार Code window आपकी खुल जाएगी, ठीक है। अब आगे चल के देखें तो इसमें Code window में आप जो है आ, समझ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते देखिए Code window को आप इस प्रकार जो है पढ़ के समझ लीजिए और Solution Explorer समझते हैं हम। तो Solution Explorer का मतलब क्या होता है, Solution Explorer में आप जो है क्या काम कर सकते हैं। Solution Explorer में जो भी आप प्रॉब्लम डिज़ाइन करेंगे किसमें, फॉर्म मतलब Visual Studio में, तो उसके सारे कंटेंट मतलब सारे एलिमेंट, जैसे कि फॉर्म वन आपने लाए हो, फॉर्म टू लाए हो, ठीक है, उसकी कोडिंग लाए हो, तो इस सारे एलिमेंट कौन दिखाता है, ये Solution Explorer दिखाता है। इसको शो करने के लिए भी यहाँ पे कोड विंड मतलब जो व्यू मेनू में जाना पड़ता है, Solution Explorer, या फिर control plus alt plus L पर क्लिक करें, मतलब शॉर्टकट की, तो आपकी Solution Explorer शो हो जाती है। और ये हमेशा राइट साइड में शो होगी। मैं सबकी स्थिति दिखाने वाला हूँ अभी, ठीक है, मैं आप बेसिक समझा देता हूँ पहले। अब यहाँ देखिए, यहाँ आप देख सकते हैं, देखिए जो भी प्रोजेक्ट है उससे रिलेटेड कुछ फाइल्स होती हैं, तो उनको सबको दिखाने का काम भी Solution Explorer करेगा। Server Explorer की बात करते हैं तो जैसे आप फॉर्म बनाए आपने और फॉर्म को कनेक्ट करे हो डेटाबेस से, यानी कि एम एस एक्सेस हो सकता है, एस क्यू एल सर्वर हो सकता है या अन्य कोई डेटाबेस हो सकता है। तो उस डेटाबेस के जो भी कंटेंट है, डेटाबेस का नाम है, डेटाबेस का टेबल्स है, उसकी फील्ड है, इन सबको दिखाने का काम करेगा Server Explorer. तो यहाँ से आप प्लस बटन के थ्रू जो है या फिर इसके ऊपर राइट क्लिक करके ऐड कनेक्शन करोगे तो आप डेटाबेस से जुड़ सकते हैं। उसको मैं दिखाऊंगा आगे चलकर, अभी सिर्फ समझ लीजिए Server Explorer होती क्या है। इसको दिखाने के लिए व्यू मेनू में जाएंगे, Server Explorer पर क्लिक करेंगे या फिर control plus alt plus S पर क्लिक करेंगे तो आपकी Server Explorer डिस्प्ले हो जाएगी। और हमेशा लेफ्ट मतलब लेफ्ट साइड में होती है, हालांकि हम इसकी स्थिति बदल सकते हैं।
Object Browser होता है तो Object Browser क्या करता है, जितने भी ऑब्जेक्ट हमारे पास में विजुअल स्टूडियो के अंतर्गत जो कोडिंग में काम आते हैं, ऑब्जेक्ट मतलब आप समझ सकते हैं क्लास का ऑब्जेक्ट जिससे हम जो है रन टाइम एंटिटी हम जिसे बोलते हैं, जिससे सारे फंक्शंस को हम रन कर सकते हैं क्लास के अंदर डिफाइन वाले। तो ऑब्जेक्ट को ब्राउज करने के लिए जिस विंडो का प्रयोग किया जाता है उसे हम Object Browser बोलते हैं। और व्यू मेनू के अंतर्गत ये Object Browser आप देख सकते हैं, एफ टू पर क्लिक करेंगे तो भी Object Browser आपकी डिस्प्ले हो जाएगी। अब अगला एलिमेंट देखिए, इसमें आप ये पढ़ भी सकते हैं, Error List. कोई भी प्रोग्राम बनाइए, अगर एरर ना आए ऐसा हो सकता है कि बिल्कुल नहीं। देखिए एरर आएगी ही, कोई ना कोई प्रोग्राम में आपका जो है कोई ना कोई गलती होगी तो एरर आएगी, और एरर को दिखाने का काम जो विंडो करेगी उसे Error List विंडो बोलते हैं। और Error List विंडो हमेशा बॉटम पर शो होती है, हालांकि स्थिति हम बदल सकते हैं, फिर भी बॉटम पर रहने दे तो अच्छा है। जैसे हमने देखिए सेमी कॉलन ले लगाया किसमें, एक प्रोग्राम में, तो ये सेमी कॉलन एक्सपेक्टेड बोल रहा है form one dot C S में। और कहाँ से आती है, व्यू मेनू में Error List पर हम क्लिक करें, कंट्रोल प्लस डब्लू पर या फिर कंट्रोल प्लस ई हम जो है प्रेस करेंगे तो Error List डिस्प्ले हो जाएगी। नहीं भी डिस्प्ले करना है तो ऑटोमेटिक एरर जब रहेगी तो ऑटोमेटिक आ जाएगी, ठीक है। मतलब दिक्कत होगी उसको तो सिंपल सी बात है, वो सामने शो करेगा विजुअल स्टूडियो। तो Error List विंडो क्या दिखेगी, एरर दिखाने का काम करेगी। अब बात करते हैं Form Layout की। तो फॉर्म में आपने जो भी एलिमेंट लेकर आए हो, जो कंट्रोल लेकर आए हो, उन सब की जो डिटेल है, जैसे फॉर्म के अंतर्गत आपने क्या लाया, button two, button one, button one, button two, फिर टेक्स्ट बॉक्स वन टू थ्री, ये तीन, एक दो तीन लेबल, ये इतनी चीज़ें आपने क्या बनाए हो, फॉर्म में डिज़ाइन की हो। तो फॉर्म के लेआउट दिखाने का काम कौन करती है, Form Layout विंडो, जिसे डॉक्यूमेंट आउटलाइन के नाम से भी हम जानते हैं। कहाँ से आएगी ये, व्यू मेनू में जाएंगे, अदर विंडोज़ में जाएंगे, उसके बाद आप जो है डॉक्यूमेंट आउटलाइन या फिर control plus alt plus T पर प्रेस करोगे तो ये विंडो जो है आपकी डिस्प्ले डिस्प्ले हो जाएगी स्क्रीन पर। आगे देखते हैं Output विंडो। जब आपका प्रोग्राम रन हो रहा होता तो जो भी असेंबली से Output से रिलेटेड जो भी फाइल्स होती है उसको डिस्प्ले करने का काम जो विंडो करेगी उसे बोलेंगे Output विंडो। अब Output विंडो कहाँ से डिस्प्ले होगी, व्यू मेनू में जाएंगे, अदर विंडोज़ में जाएंगे, उसके बाद आपकी Output या फिर control plus alt plus O पर क्लिक करोगे तो आपकी जो विंडो है वो डिस्प्ले हो जाएगी Output विंडो। ठीक है, इससे रिलेटेड चीज़ें भी आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। अब देखिए हम चलते हैं विजुअल स्टूडियो में। हाँ, यहाँ पे जो है विजुअल स्टूडियो हम 2012 ही यूज़ करेंगे क्योंकि 2022 हर एक व्यक्ति के पास उपलब्ध नहीं होगा। तो 2012 आप जो है कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि अगर आपके पास नहीं है तो मैं जो है इसका सेटअप आपको दे दूंगा। ठीक है, इसको हम एंटर करेंगे, ये स्टार्ट होने लगा। अब स्टार्ट होगा तो सिंपल सी बात हमारे सामने न्यू प्रोजेक्ट हमको लाना पड़ेगा। तो न्यू प्रोजेक्ट बनाना मैं फिर से बता देता हूँ। फाइल मेनू में जाएंगे, न्यू प्रोजेक्ट में जाएंगे, हम पढ़ रहे वाले हैं सी शार्प, तो सी शार्प हम पढ़ रहे हैं तो जाएंगे विजुअल सी शार्प में, हम जाएंगे विंडोज़ एप्लीकेशन में, यहाँ से सेलेक्ट करेंगे विंडोज़ फॉर्म एप्लीकेशन। आप नाम दे सकते हैं जो भी आपको नाम देना है, मीनिंगफुल नाम दे दीजिए और बिना स्पेस के आपको नाम देना है एप्लीकेशन का। ओके हम जैसे करेंगे तो हमारा प्रोजेक्ट जो है लोड हो रहा होता है और लोड होने के पश्चात आपको पता कहाँ दिखेगा, ये दिखेगा Solution Explorer में। देखिए Solution Explorer यहाँ पे आपको दिख रही है और यहाँ फॉर्म वन दिख रहा है। ये फॉर्म वन आपकी स्क्रीन पर। अब ये फॉर्म वन जो है फॉर्म वन की कुछ कोडिंग भी होती है, तो कोडिंग कैसे दिखती है, देखिए फॉर्म वन जो है डॉट सी एस दिख गया, ठीक है। और यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं कोडिंग दिख रहा है form one dot designer dot C S, ठीक है, इसकी कोडिंग आप देख सकते हैं। अगर मैं यहाँ पर जाऊँ तो देखिए इसकी कोडिंग देखिए बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर अलग अलग एलिमेंट आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये डिज़ाइनर विंडो हो गई, ठीक है। इसको हम डबल क्लिक करेंगे डिज़ाइनर विंडो, तो ये जो है Form Designer विंडो, यहाँ पे आपको टूल्स दिख रहा है, यहाँ से आप कंट्रोल ला सकते हैं। देखिए इस प्रकार से ला ला कर जो है आप डिज़ाइन कर सकते हैं। इन कंट्रोल्स की Properties आप प्रॉपर्टी विंडो में सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको डिज़ाइनर समझ में आ गया, Toolbox भी समझ में आ गया, Solution Explorer क्या दिखाता है, Properties. उसके बाद देखिए Server Explorer में दिखा देता हूँ आपको, Server Explorer कहाँ से दिखता है, ये देखिए जो डेटाबेस कनेक्टिविटी से संबंधित एलिमेंट दिखाता है। उसके बाद देखिए आपको टूल्स टूल्स शो करना, Hide करना यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। अदर विंडोज़ में मैंने बताया बहुत सारी चीज़ें होती है जो मैंने बताया आपको, यहाँ पर शो या Hide कर सकते हैं, ठीक है। तो आपके बेसिक एलिमेंट में बता दूँ क्या क्या है। तो बेसिक एलिमेंट आपका Menu Bar तो रहता ही है, Tool Bar भी रहता है, Toolbox, Form Designer, ये Solution Explorer, Properties विंडो, ठीक है। उसके अलावा आपका जो Code window है, Code window कैसे, जैसे मान लीजिए आप एक बटन लाते हैं, बटन पर डबल क्लिक करते हैं तो ये Code window आ गई। Code window काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। उसके बाद अगर एरर आती है तो Error List विंडो आपको देखने को मिलती है। तो व्यू में जाएंगे, देखिए यहीं पे आपको जो है Error List देखने को मिलेगी, तो ये Error List आ गई। हालांकि कोई एरर होगी तो खुद ब खुद सामने निकल कर आएगी, ठीक है। किसी को दिक्कत होती है तो खुद ब खुद सामने निकल कर आता है, सिंपल सी बात है। Error List भी सामने निकल कर आएगी जब उसके पास एरर होगी तो, ठीक है। तो लाने की ज़रूरत नहीं है, उसको लाना चाहे तो ला भी सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Object Browser आप देख सकते हैं, ठीक है। Solution Explorer यहीं पे है, Properties विंडो यहीं दिख रही है आपको, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप जो है शो या Hide कर सकते हैं। अब एक चीज़ और मैं बता दूं, Window Management जिसे हम बोलते हैं, ठीक है। आगे आप देखोगे तो Window Management हम देखने वाले हैं। तो देखिए जब हम Toolbox पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप देखिए एक डाउन एरो दिख रही है और एक दिख रहा है पॉइंट, Auto Hide देखते हैं, ठीक है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे देखिए ये गायब हो गया, कहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे, यहाँ क्लिक करोगे तो यहाँ देखिए जो जो है Auto Hide वाला जो पॉइंट है वो सी आड़ा है अभी, और अगर मैं इसको सीधा कर दूँ तो देखिए ये जो है फिक्स हो जाता है, पर मैं इसको फिर से आड़ा कर दूँ तो वो गायब हो जाता है। तो ऐसे समझ सकते हैं आप विंडो को मैनेज कर पाए हैं, है ना, विंडो को मैनेज कर पा रहे हैं। अगर डाउन एरो पे मैं क्लिक करूँ देखिए फ्लोट दिख रहा है। फ्लोट का मतलब होता है देखिए ये जो विंडो है कहीं भी, मतलब स्थान स्थायी नहीं है उसका, कहीं भी रोक सक रहा है, ठीक है। मान लो यदि मैं इसको जो है यहाँ पे क्लिक करके इसको डॉक कर देता हूँ, तो डॉक कर देता हूँ, देखिए ये जो है डाउन पे आ गई, मतलब उसको एक स्थान मिल जाता है। अगर मैं इस पॉइंट पे देखिए बीच में आपको बहुत सारे पॉइंट दिख रहा है, देखो अगर विंडो को हमने टाइटल से पकड़े हैं तो, और यहाँ इस पॉइंट पर लाकर छोड़ते हैं, देखिए ये आ गया। इसको बंद कर दीजिए, अपनी जगह में आ गया। इसको आप छोटा कर सकते हैं। तो हम देखिए एक विंडो यानी Toolbox की विंडोज़ को मैनेज कर पा रहे हैं। फ्लोट मतलब बीच स्क्रीन पर कहीं पे भी ला सकते हैं। डॉक मतलब एक निश्चित स्थिति, या तो राइट, लेफ्ट या फिर बॉटम।
ठीक है। और डॉक एज टैब्ड तो मतलब देखिए यहाँ पे फॉर्म अलग दिखेगा, कोडिंग अलग दिखेगी और Toolbox अलग दिखेगा। यदि मान लो फिर राइट क्लिक करता हूँ मैं तो इसको देखिए डॉक कर देते हैं, तो डॉक करने का मतलब अपनी स्थिति में वापस चला जाएगा। उसके बाद अगर मैं Auto Hide कर देता हूँ तो ये जो बटन है, देखिए ये वाली जो बटन है वो Auto Hide की है। अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो भी वही काम करेगा और अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो भी वही काम करेगा। और Hide का मतलब होता है ये जो लास्ट वाली बटन क्रॉस की, तो Hide करेंगे तो क्या होगा, गायब। अब देखिए गायब हो तो लाएंगे कैसे, देखिए लाएंगे हम यहाँ से व्यू मेनू से Toolbox से, ठीक है, control plus alt plus X, वापस आ गया। तो चाहे तो आप देखिए Hide कर सकते हो, Auto Hide कर सकते हो, दो ऑप्शन तो यहीं दिए हैं, फ्लोट कर सकते हैं, डॉक कर सकते हो। डॉक स्टेप्ड में आप इस प्रकार देखिए ये जो दिख रहा है आपके इस प्रकार से आ जाएगा। तो ये सभी में देखिए हर विंडो में आपको ये चीज़ देखने को मिलेगी। देखिए यहाँ पे Solution Explorer में भी वही चीज़ें, Properties में वही चीज़ें देखने को मिलेगी। तो आप समझ गए होंगे विंडो को मैनेज करने के लिए यहाँ पे Window Management इसको बोलते हैं, यानी कि विंडो मैनेज करने के लिए जो टूल्स उपयोग किया जा रहा है उसको हम क्या बोल रहे हैं, Window Management. तो Window Management के अंतर्गत देखिए Floating आता है, यानी कि फ्लोट, जहाँ हम क्लिक करते हैं पहला ऑप्शन फ्लोट, फिर Dockable, Dockable मतलब हम उसको या तो लेफ्ट में रख सकते हैं, राइट में या बॉटम पे। Tabbed Document में जिसे Form Designer दिखता था, कोडिंग विंडो दिखती थी, वैसे ये टैब दिखेंगे। Auto Hide में ये वाली पॉइंट को आड़ा कर दो, यानी कि Auto Hide गायब हो जाएगा, जब ज़रूरत पड़ेगी तब वापस आ जाएगा, मतलब हाई Auto Hide में यहाँ किनारे में लग जाते हैं। और क्लोज मतलब Hide. तो ये पांच ऑप्शन हमारे Window Management के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। कुछ एनवायरनमेंट सेटिंग होती है तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होती, जैसे कि मैं बता देता हूँ आपको, जैसे यहाँ मैं Visual Studio में चलता हूँ तो Visual Studio में चलने के पश्चात देखिए ये जो कोडिंग दिख रही है, जैसे मान लीजिए कोडिंग दिखे, कोडिंग जो है ब्लू कलर में दिख रही है कीवर्ड और यहाँ ब्लैक कलर, तो इनकी सेटिंग हम बदलना चाहते हैं या फिर इनके फॉन्ट बाय डिफ़ॉल्ट कितने आने चाहिए, तो इन सेटिंग को बदलने के लिए हम जाते हैं टूल्स में। टूल्स में जाएंगे और सबसे जाएं नीचे जाएंगे ऑप्शन में। जब आप ऑप्शन में जाओगे देखिए जनरल सेटिंग दिख रही है, कितने रिसेंट आइटम दिखना चाहिए, ठीक है, ऐड सिक्योरिटी ऐड कर सकते हैं, ऑटो रिकवर क्या होना चाहिए, डॉक्यूमेंट की सेटिंग, ठीक है, फाइंड एंड रिप्लेस की सेटिंग आप चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट एंड कलर, देखिए फॉन्ट एंड कलर में आप जो है चेंजेस करोगे तो देखिए ब्लैक कलर को आप बदल सकते हो, फॉन्ट क्या होने चाहिए, साइज़ क्या होने चाहिए कोडिंग का, ठीक है, और उसका टाइप क्या होना चाहिए, सेटिंग आप बदल सकते हो। तो जितनी भी सेटिंग हम बदल पा रहे हैं किससे, ये इन्वायरमेंट सेटिंग कहलाती है। मतलब जो कंप्लीट है देखिए यहाँ लिखा भी है एनवायरनमेंट, तो एनवायरनमेंट की सेटिंग बदलना इसको बोला जाता है। हालांकि आप इसको चेंज ना करें तो ही ज़्यादा बेटर है, क्योंकि अगर चेंज कर देंगे तो सेटिंग में छेड़छाड़ हो जाएगा। तो डबल क्लिक करके आप जो है चाहे तो कंट्रोल बटन का प्रयोग करके आप जो है आगे पीछे स्क्रॉल करोगे तो आपकी कोडिंग जो है बड़ी छोटी हो जाएगी, तो आपको फॉन्ट साइज बढ़ाने घटाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये तो हो गई हमारी एनवायरनमेंट सेटिंग। अब हम फाइनली ये हमारी बेसिक चीज़ें हो गई, ठीक है। अब हम जो है कुछ Properties, इसके बाद जो है हम एक एक करके सारी चीज़ें प्रैक्टिकल देखने वाले हैं, यानी कि इवेंट ड्रिवन प्रोग्रामिंग क्या होती है जिसमें कॉमन Properties, इवेंट क्या होते हैं, मेथड्स क्या होती है, उसके बाद हम स्टेटमेंट के बारे में जानेंगे। तो एक एक करके हम सारी चीज़ें आगे देखने वाले हैं। तो ये जो सारी चीज़ मैंने बताया अभी आपको समझ में आ गई होगी।
आप इसको एक बार फिर से एक ओपन करके, मतलब सब चीज़ों को शो करके, Hide करके देख सकते हैं, थोड़ा-थोड़ा उसमें काम करके देख सकते हैं, विंडो मैनेज करके देख सकते हैं, तो आपको आगे आसानी होगी कोडिंग करने में। तो I hope ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर सकते हैं और वीडियो को लाइक करते भी चले।